बीते 24 गंटों में प्रदेश के जो हमारे डिस्टिक हैं सोलन है शिमला है सिर्मोर कांगडा भी लास्पूर हैं तो इनक्षेत्रों में हलके से मद्यम बाइश दर्च की गई हैं और अमांट वाइस बात करें तो धर्मशाला में सबसे अधिक 40 हमें बाइश दर्च की गई थी प्रदेश के जो प्रदेश के जो मद्यवर्टी खेत्र हैं यहां पर हलके से मद्यम बारिश होने की संभावना है साथ ही में जो हमारे डिस्टिक कांगडा है सोलन शिमला सिर्मोर और विलास्प्रा मेरपूर यहां पर एक दो सानों में भारी बारिश भी हो सकती है आज 14 अ प्रदेश में हलके से मद्यम बारिश होने की संभावना है साथ में जो हमारे डिस्टिक हैं चंबा है कांगरा मंडी सोलन शिमला सिर्मोर और विलास्पूर हमेरपूर है तो यहां पर एक दो सानों में भारी बारिश भी हो सकती है फिर 17 तारीक को थोड़ी वैदर में सिर्मोर है सोलन है कांगडा तो यहां पर इस दृष आपने कहा कि भारी बारिश हो सकती है तो कुई यहां पर विभात डौर बीजारी किया लिए फ्लेश प्रट या रिया यह अगर्स को जो हमारे डिस्टिक है सोलन शिमला सिर्मोर है उना है फिर आपका विलास्पूर और कांगडा है तो यहां पे आग 14 गरस्त में इन डिस्टिक्स के लिए हैवी रेनफॉल का यह जारी गिया है के वाइग दो स्टानों के लिए फिर 15 और 16 गरस्त को जो हमारे डिस्टिक्स चंबा है फिर कांगडा मंडी है स्टानों में हैवी बारिश हो सकती है इसको देखते है 15 और 16 गरस्त को इन डिस्टिक्स में यलो अलर्ट जारी गिया है है वी रेनफॉल का अगर पहले देखिए अगस्त मा की बात करें तो अभी पूरे प्रदेश में समाने बारिश दर्ज की गई है जो एक्च्छल बारिश है वो 140 है में रिकॉर्ड की गई है अगेंस नॉर्मल ऑफ 146 और उसमें अगर बात करें तो केवल हमारे चार डिस्टिक हैं जिसमें है चंबा है कि नौर कुलू लौस्पूती जहां समाने से कम बारिश दर्ज की गई है और सीजन वाइस बात करें तो एक्च्छल से अभी माइनस 25 परसेंट बारिश दर्ज की गई है इसमें केवल हमारे पांच जिले हैं बिलासपूर है कांगण मंडी है और शिमला सिर्मोर है जहां समाने बाईश दर्च की गई है शेश जो डिस्टिक्स है वहाँ पुरे सीजन में समाने से कम बाईश दर्च की गई है